नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का Indian Flying के आज के इस नई अपडेट में। फ्रेंड्स, रोजाना की तरह हम फिर से आप सभी लोगों के लिए एयरलाइंस और Travel से जुड़ी हुई कुछ बेहद ज़रूरी और काम की अपडेट लेकर आ चुके हैं। फ्रेंड्स, आज मुझे थोड़ा सा कोल्ड है तो आपको आवाज़ में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है। और आगे बढ़ते हैं और पहली अपडेट ले लेते हैं जो कि आ रही है यूक्रेन से। जी दोस्तों, यहाँ पर यूक्रेन से जुड़ी हुई कई सारी इंपॉर्टेंट अपडेट सामने आ रही है जो आप सभी लोगों के साथ शेयर करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जो भारतीय स्टूडेंट्स इस समय यूक्रेन में फंसे हुए हैं उन सभी लोगों को वहां से निकालने के लिए ऑपरेशन गंगा मिशन के तहत कई सारी फ़्लाइटों को ऑपरेट किया जा रहा है, जिसमें इंडिगो, स्पाइसजेट, एयर इंडिया, इसके साथ साथ भारत सरकार की खुद की एयरफोर्स भी इसमें लगी हुई है। टोटल यहाँ पर 46 फ़्लाइट्स की लिस्ट जारी कर दी गई है। आगे आने वाले समय में इन 46 फ़्लाइट्स को ऑपरेट किया जाएगा, जिसके माध्यम से यूक्रेन में फंसे हुए भारतीय स्टूडेंट्स या फिर भारतीय लोग जो कि भारत वापस आना चाहते हैं उन सभी लोगों को वहां से निकाला जाएगा। इन 46 इवैक्यूएशन फ़्लाइटों की लिस्ट हम आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे। यदि आप चेक करना चाहते हैं कि ये 46 फ़्लाइट्स कौन-कौन सी हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर आप चेक कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं और अगली अपडेट ले लेते हैं जो कि सामने आ रही है एयर इंडिया से। एयर इंडिया के द्वारा अपॉइंट किए गए नए सीईओ जिनका नाम इल्कर आईसी था, जो कि एयर इंडिया को अप्रैल महीने से ज्वाइन करने वाले थे, अभी उससे जुड़ी हुई एक बुरी खबर सामने आ चुकी है कि इल्कर आईसी ने इस ऑफर को रिजेक्ट कर दिया है और इसके पीछे जो कारण बताया गया है वो कुछ पॉलिटिकल रीजन बताया गया है और कुछ पॉलिटिकल इश्यूज के कारण ही ये अब एयर इंडिया को ज्वाइन नहीं करने वाले हैं। सो फ्रेंड्स, आगे आने वाले समय में अब एयर इंडिया के लिए टाटा ग्रुप को नए सीईओ की तलाश करनी पड़ेगी। फिलहाल के लिए इस समय एयर इंडिया के पास कोई भी नया सीईओ नहीं है और एयर इंडिया का मैनेजमेंट अभी भी वैसे ही ऑपरेट हो रहा है जैसे पहले ऑपरेट हो रहा था। फ्रेंड्स, अगली खबर यहाँ पर थाईलैंड से जुड़ी हुई है। जैसा कि आप सभी लोगों को पता होगा और हमने भी अपनी वीडियो के माध्यम से बता दिया था कि भारत और थाईलैंड के बीच में एयर बबल्स के तहत फ़्लाइटें चालू हो चुकी है। अब यहाँ पर थाई एयरवेज भी भारत के लिए अपनी फ़्लाइटों की नई लिस्ट लेकर आ चुकी है। यदि आप थाईलैंड के लिए Travel करना चाहते हैं या फिर थाईलैंड से भारत आना चाहते हैं, भारतीय एयरलाइंस कंपनी के साथ साथ अब थाई एयरवेज के माध्यम से भी आप Travel कर सकते हैं। थाई एयरवेज ने यहाँ पर कई सारी फ़्लाइटों की नई लिस्ट जारी कर दी है, जिसके माध्यम से अब सभी भारतीय या फिर जो थाईलैंड में हैं वो भी भारत आना चाहते हैं वो सभी लोग Travel कर पाएंगे। फ्रेंड्स, एक और ख़बर यहाँ पर कनाडा से जुड़ी हुई है। कनाडा को लेकर कई सारे लोगों के सवाल आ रहे थे कि क्या कनाडा में Travel करने से पहले अब पीसीआर टेस्ट की रिक्वायरमेंट है या फिर नहीं है। तो यहाँ पर कनाडा की गवर्नमेंट के द्वारा मार्च महीने में जो नया Travel रूल लागू किया गया है उसके तहत अभी भी सभी लोगों को प्री डिपार्चर कोविड टेस्ट ज़रूरी है। इसके साथ साथ ये बताया गया है कि कनाडा में एंट्री करने के बाद आपके पास ये ऑप्शन होगा कि आप रैपिड एंटीजन टेस्ट करवा सकते हैं या फिर आप नॉर्मल पीसीआर टेस्ट करा सकते हैं। रैपिड एंटीजन टेस्ट कराने का खर्चा काफ़ी कम होता है और इसका रिजल्ट भी आपको पाँच से दस मिनट में मिल जाता है। तो बहुत सारे लोग अब यहाँ पर जो लोग भी कनाडा में Travel कर रहे हैं, वो कनाडा के एयरपोर्ट पहुँचने के बाद केवल रैपिड एंटीजन टेस्ट कराकर अपने घर जा सकते हैं। और यहाँ पर जो लेटेस्ट जो नियम है उसके अनुसार अभी भी पीसीआर टेस्ट जो कि फ़्लाइट में बैठने से पहले आपको कराना पड़ता था, वो अभी भी कंपलसरी रखा गया है, उसमें कोई भी चेंजेस नहीं किया गया है। सो फ्रेंड्स, ये थी एयरलाइंस और Travel से जुड़ी हुई कुछ बेहद ज़रूरी और काम की अपडेट। ऐसी और खबरों को रेगुलर बेसिस पर जानने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट समय पर मिलती रहे।